दोस्तों, मैं manoj kumar mukhiya और आज हम लोग का छुट्टी है तो छुट्टी का दिन ही तो वीडियो बना पाते हैं, क्योंकि काम के वक्त वीडियो बनाना बहुत ही मुश्किल है और Crotia में बिना काम किए रहना तो और मुश्किल है। तो दोस्त आज आप सबको फाइनली बताने वाला हूँ कि Contruction लाइन में कितना कमाई होता है। वैसे आप सबको बता दिए हैं कि Contruction में मैं क्या करता हूँ। दोस्तों अभी मैं Contruction में हेल्पर का काम कर रहा हूँ, ये सारे बंदा को पता है और जो मेरे व्यूअर्स है उनको पता है कि मैं क्या करता हूँ। वीडियो ऑलरेडी बना के रख दिए हैं और कल क्या कराएंगे वो चीज़ पता नहीं है। दोस्तों यहाँ पे आप मेसन है या टाइल मेसन है, जो भी है, स्टील फिक्चर है, जीरो से लेके ऊपर तक का सारा काम करना पड़ता है, यहाँ कोई लिमिटेशन नहीं रहता है। सबसे पहले बात समझ ली। तो अब बात करते हैं कि Crotia में Contruction लाइन में कमाई कितना होता है। तो दोस्त आप सबको बता दें कि हम लोग को अभी अभी सैलरी कितना दे रहा है, तो अभी तो सैलरी आया नहीं है, बट हम लोग के साथ में हम लोग का बॉस काम पे जाने से पहले एक मतलब एक्सप्लेन किया, बात किया कि मैं ये ये आप लोग को देने वाला हूँ, करने वाला हूँ। तो दोस्त फाइनली आप सबको बता दें कि जितना बोलता है उतना यहाँ पे नहीं है। दोस्त हम लोग को साढ़े सात सौ यूरो कंपनी दे रहा है और साढ़े सात सौ यूरो दे रहा है और काम कितना करना पड़ता है पता होना चाहिए आप सबको। आठ घंटा ड्यूटी करना पड़ता है हफ्ता में पाँच दिन। उसका सैलरी हम लोग को मिलेगा कितना, साढ़े सात सौ। दोस्त उसी में है जो शिप में है उनका घंटा का चार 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 यूरो, आठ यूरो, पाँच यूरो, दस यूरो, किसी का एक हज़ार है, किसी का बारह सौ है, किसी का पंद्रह सौ है। इसी हिसाब से Contruction लाइन में अभी सैलरी दे रहे हैं। तो फाइनली आप सबको पता हो गया होगा कि Contruction हेल्पर का अभी सैलरी कितना है यहाँ पे। और एक बात बिसर गए, खाना और एकोमोडेशन के बारे में क्या है Contruction में काम करने वालों के लिए। तो दोस्त आप सबको बता दें कि शुरू शुरू में आपका खाना का पैसा नहीं देता है। इसका कारण है कि बहुत सारे नेपाली इंडियन आते हैं और यहाँ से भाग जाते हैं और कंपनी कुछ कंपनी का भी तो खर्चा होता है यार, रूम में रेंट पे लेता है, रखता है, उसमें सिस्टम सारा आपको तो सक रजाई एनीबडी सब सजाता है। उसके बाद पुलिस स्टेशन में ले जाएंगे, सारा काम कराता है, वो खर्च लगता है, बहुत सारा खर्च लगता है। और आते हैं यहाँ पे और टीआरसी कार्ड बनाने के बाद भाग जाता है। इसके वजह से एक दो महीना मेरे हिसाब से रियलिटी यही है, तो कंपनी वॉच करता है कि ये बंदा क्या करने वाला है। उसके बाद आपका रहने के लिए और खाने के लिए फ्री कर देता है। Contruction में कंपनी ही देता है, यही रियलिटी है। और हम लोग का सैलरी साढ़े सात से होने वाला है और हफ्ता में आपको दो शनिवार का काम होगा बाकी नहीं होगा, बाकी छुट्टी रहेगा। तो ये बॉस ने बोला है और वही तहत हम लोग आज छुट्टी में हैं, कल भी छुट्टी है। तो दोस्त ये वीडियो आप सबको कैसा लगा लाइक कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और कौन सा टॉपिक पे वीडियो बनाना चाहिए, क्या टॉपिक आप लोग जानना चाह रहे हैं। अगर आप Crotia आने वाले हैं, प्रोसेसिंग की है या फिर वीज़ा आ गया है तो क्या करना चाहिए, आप कमेंट करके बताइए, मैं उस पर वीडियो बनाने का प्रयास करूंगा। तो thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।